हेलो दोस्तों, Sunteck ने अपने वेस्टवर्ल्ड प्रोजेक्ट का पोजीशन देना शुरू कर दिया है। जैसे आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ कस्टमर आज अपने पोजीशन के लिए आए हुए हैं। पोजीशन मिलने के बाद हर कोई अपने नए घर में रहने जाने के लिए उत्सुक होगा, बट उसके पहले आपको Naigaon की कुछ चीज़ें समझनी ज़रूरी है। Naigaon में पानी हमेशा एक महत्वपूर्ण मुद्दा रहा है। 24 क्रॉस सेवन पानी सप्लाई देने के लिए वीवीएमसी का पानी पर्याप्त नहीं है, इसीलिए बाकी हाउसिंग सोसाइटियों को भी प्रतिदिन प्रति विंग दो से तीन टैंकर मंगवाने पड़ते हैं। और मुझे लगता है Sunteck भी इसमें बाकात नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने भी बहुत बार कनेक्शन मिलने के बाद बहुत सारे टैंकर्स Sunteck में आते जाते देखे हैं। अब अगर हम डेली नेसेसिटीज़ की बात करें तो मैंने Naigaon के लोगों को कहते हुए सुना है कि अगर हमें कुछ चीज़ें लेनी थी आज से दो साल पहले तो हम लोग को वसई जाना पड़ता था, बट अगर अब आप यहाँ पे Sunteck में रहने आते हो तो आपको वसई जाने की कोई ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है, क्योंकि एज Sunteck प्रॉमिस उन्होंने Reliance smart and Reliance trend को Sunteck WestWorld प्रोजेक्ट में लाया है और रिलायंस स्मार्ट को यहाँ पे वर्किंग कंडीशन में एक साल बीत चुका है और आपको यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी, फल, सब्जियाँ, मिल्क, ग्रोसरीज, कपड़े, सब कुछ मिल जाएगा। Reliance Smart is for the branded clothes. तो दोनों ही रिलायंस स्मार्ट एवं रिलायंस ट्रेंड तीन मंजिला में बटा हुआ है, तो बहुत सारी चीज़ें कवर करता है। तो मुझे नहीं लगता आपको कहीं और जाने की ज़रूरत पड़ने वाली है। और सैटरडे संडे आप अगर यहाँ पे आओगे तो आपको बहुत भीड़ मिलेगी, क्योंकि ये एक फेमस डेस्टिनेशन बन चुका है फॉर Naigaon वासियों के लिए फॉर शॉपिंग।
एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है Naigaon का, जो कि है गैस कनेक्शन, क्योंकि यहाँ पे अभी तक गैस पाइपलाइन नहीं है। आपको गैस सिलेंडर कनेक्शन लेना पड़ेगा, जो कि अभी एक दिन में मिल जाता है और the cylinder आपको नेक्स्ट डे डिलीवर हो जाता है। अल्सो यहाँ पे एच पी एवं भारत गैस की बहुत सारी शाखाएं उपलब्ध है, जिसकी वजह से आपको गैस कनेक्शन लेने में या सिलेंडर डिलीवरी लेने में उतनी दिक्कतें नहीं आने वाली है जितनी पहले आया करती थी।
दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा है इलेक्ट्रिसिटी। यहाँ पे बार-बार इलेक्ट्रिसिटी फ्लक्चुएशंस आते हैं, कभी-कभी इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ होता है, सैटरडे संडे दो दो तीन तीन घंटे का भी रहता है। तो अगर Sunteck ने बाकी हाउसिंग सोसाइटियों की तरह अगर डीजल जनरेटर नहीं रखे हैं तो वहाँ पे बहुत परेशानी होने वाली है। एक और परेशानी होने वाली है, Sunteck ने पोजीशन देना तो शुरू कर दिया है, बट अगर हम Sunteck के मेन गेट के आगे का अगर रोड देखें तो पूरा रोड खड्डों से भरा हुआ है और बारिश के टाइम पे जब ये खड्डे भर जाते हैं तो आपको अंदाज़ा नहीं आता कि वो खड्डा बड़ा है कि छोटा है, और वहाँ पे चलना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है।
दोस्तों, एक और छोटी सी अपडेट है। आप सभी सोच रहे होंगे कि पोजीशन इतना स्लो क्यों चल रहा है, क्योंकि आप देखें तो बिल्डिंग थ्री के पीछे की साइड अभी भी काम चालू है और ये दो जुलाई की ही वीडियो है, तो आप देख सकते हो अभी भी वहाँ पे बहुत सारा काम पेंडिंग है। दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइए। हम ट्राई करेंगे आपको जितना हो सके उतना अपडेट देने का। लाइक करना मत भूलिए। Thank you so much.